तो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं यह मेडिसीन है और यह कैल्सियम है कैल्सियम बॉड़ी के लिए बहुत ही महत्पूर काम करता है उसी तरीके से कैल्सियम हमारे पौदे के लिए बहुत ही उप जबता है अगर पौदा हमारा कमजूर होता है तो उसमें कहिन कहीं बहुत ए हैं तो कमेंट करके आप जरू बताएं कि आपको पौदे पर इसका क्या रिस्पांस मिलता है मैं बताए तो आपको कि अगर इस पैर भी मेडिसीन अगर आपके पास कैल्सियम है तो उसको भी आप पौदे पर यूज कर सकते हैं को कि हम लोग टेस्ट गार्डेनिंग करते हैं तो चार-पांच पौदे रखते हैं हर एक फसल का तो आप थोड़ी थोड़ी पौदे पर इसका यूज करेंगे तो इसका रिस्पांस बहुत अच्छा मिलेगा बहुत बड़े लेवल पर इसको यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसकी जो अब लेवल की मात्रा होती है कि कम पठत बहुत बहुत अपर चार नहीं है जो इस सबजय मात्रा हो रहती है और यसको पूरती करने के लिए आप मेडेशीन के यूज करें। बहुत यह पहत्रीरह दोतों यह यूज करना है । यह सब करें, जाचिकुल हम बात करें। मिर्चा वो गया। मिर्चा यूज ओ टमाटर हो गया। मिर्चा में तो इसक2 सब्थे Much यह लच्षन कहीं काम काम करता हुआर यहां तक कि आप इसको किसी भी पौधे पर यूज़ कर सकते हैं ऐब आप कड़ी पत्य करें तो कड़ी पत्य करी तो कड़ी पत्य में IP duty कोडियां ऐसे ऑप सकते हैं तो कड़ी पत्य में नहीं बहुत क्या उन्यो장OOOO परचूर मातरा में कैल्सियम की जरूरत होती है क्योंकि कैल्सियम अगर उसको जमीन में और मिट्टी में दोनों में नहीं मिलेगा तो जो उसका तना होता है तो मजबूत नहीं होगा और जब तना मजबूत नहीं होगा तो होता है कि बहुत पतला होता है और वह गिरने लगत को फैब करते तोसह सबसे पहले यूज करने कैसे को रूज करते एंद दो आप लेजिए कैलसियं और कैलसियम लेने के बाद एक गोलिया प Whether जाइए क्लेस हमें बती हम सब लेते हैं ne दोस्तों जब घूल जाएगा ति इसको कितने पानी में इसको यूज करना इसको आप नोड कर लेजिए छिड़काओ के लिए सब्जियों पे या इंडोर प्लांट है इस पे उसका छिड़काओ कर सकते हैं सब्जियों पेस का डिज़र्ट आप तुरंत देखने को मिल जाता है देखिए इसको इस तरीके से हमें इसको हल्का सा तोड़ देते हैं जल्दी से गल जाएगा है अब उसके हम रहाता हैं ईसे एक निकाला है तो इस एक चाप रेट को आप करका है कि कम द्हान रहे कि 2 1 2 3 पानी में इसको आपको डालना है को द्यांद रहे कि इसने जादे पानी हो जाए चार लिटर पानी यह एक कम पानी आप इसे यूझे नहीं करिएगा तो इसमें हम ले रहते हैं पानी पानी हो गया यह और इसको अच्छे तरीके से इसको घोल लेते हैं थोड़ी देर आप इसको डाल की छोड़ देंगे तो अच्छे तरीके से पूरा बारिक हो जाएगा दूस्तों बारिक रहेगा तो आपके स्प्रेय पंप में फिर यह फसने नहीं पाएगा अब देखिए अब करना क्या इसको हम छिटका करते हैं और देख रहे हैं यह मिर्च का पौदा है और मिर्च के पौदे दोस्तों इसका रिस्पांस आपको चार से पांच दिन में दिखने के लिए मिल जाएगा अगर कैल्सियम की भरपूर कमी है जो पत्ता देख रहे हैं पत यह अच्छा मिलेगा उसके साथ साथ में दोस्तों कैल्सियम के लिए आप जो चाक है चाक को तो यूज करते ही आप जानते हैं यह जो देख रहे हैं जो एक जो बड़ा सा चाक है अगर यह 12 इंच के पौट में कोई भी आप पौदा लगा रखें उसके लिए एक चाक यह अगर एक छोड़ा चाक को यूज करना चाहते हैं तो आठ इंच से दस इंच की गमलों में आप इस तरीके से करना क्या है अब मिट्टी में हलका सा दबा के और उसे नीचे कर दीजिए और उसमें पानी यूज कर दीजिए उसके बाद देखेंगे यह अपना मिट्टी में इसे ऐसे आप इसको सकते हैं इस चाक कोम उसके बाद जो दूसरा तरीका होता है चुना चुना को भी यूज करते हैं जिसे बूजाओवा क्याते हैं जो खाने में काम आता है उस चुने को भी आप अपने पहुदे पर यूज करते हैं अच्छा इस्पांस आपको मिलता है बहुत लोग इसे यूज करते हैं कैल्सियम की कमिक लिए यह बिलकुल सस्ता उपाय चुना और आप आपको हम बताते हैं कि एक बार अगर एक पकेट ले दोस्तों दो तरीका ध्यान देजिएगा आप ध्यान से सुनिएगा एक ट्रफ पानी में एक डायल ट्रफ पानी है तो इसमें दस ग्राम डाल के छोड़ देजिए अब उसके बाद तीन से चाह दिन तक इस तरीके छोड़ देंगे तो पूरा इसमें एकदम मिक्स हो उस समय करना क्या भकन खोलने के बाद इसमें से जो आधा पानी है उस बाल्टी में डाल दीजिए और डालने के बाद फिर सिर्ज पानी इसमें भरके इस तरीके बन लिए और बन करें फिर इसको अपने गार्डेन में जहां पर रखते होंगे समान वहां पे इसको रख के लिए तो उस समय जो चुना है उसमें ध्यान दिजी एक ट्र पानी और एक ट्र पानी मात्र दो ग्राम उसको नोट करें इसके ज्यादा डोज और होगी तो फिर कहिन के मिट्टी पर जानते हैं क्रिया करें तो मिट्टी पर इसका बुरा असर पढ़े आएगा तो एक ट्र पानी में दो ग्राम लिजे चुना और घोल के तुरंत इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों अगर थोड़ा सा इसको साथ एक चिछ और आप मिक्स करते हैं आप यह देख रहे हैं मेरे हाट में यह नीला थोता जिसे तूतिया कहते हैं कॉपफवर सलफेट तो यह बहुत ही बह अगर दोनों मिल जाता है तो बहुत अच्छा उवर कहता है आपके मिट्टी के ऊपर यहां तक कि मैं तो कैसे यूज करना है आप देख रहे हैं यह दो लिटर मैंने ले रखा पानी दो लिटर में इसमें 10 ग्राम हम डाल रखें कॉपर सलफेट जिसे नीला थोता को कहते है हैं जिसे तूतिया भी कहते हैं 10 ग्राम हमने डाल रखा है और इसको डालने के बाद इसको कैसे यूज करना अगर आपको यूज करना है दोनों को मिला के तो सबसे पहले यह एक इटर पानी और एक इटर पानी में जो यह यह देख रहे हैं चुना है बुजाबा चुना डा लिए चार से पांच ग्राम पांच ग्राम तक डाल सकते हैं एक लिटर पानी में दोस्तों अगर कोई यह वीडियो देख रहा है बहुत बड़े लेपर जो खेती करने वाला तो उसके लिए अगर जादे पानी की रिक्वार्मेंट होती है तो मैं आपको उसमें जब यह जा काव भी कर दीजिए और पाउदे की मिट्टी में यही डोज यूज कर दीजिए आप देखें कि रिस्पांस बहुत बढ़िया मिलेगा दोस्तों हम कैलस्यम की बात कर रहे थे लेगिन आगर नेला थोता के उपर मैं सबस्ता कि इसको आप महीने में एक बार या दो महीने मे एक बार अपने पूरे गाडेन में जितने पाउदे होंगे सभी पाउदे के मिट्टी में इसको यूज करिए दखेंगे मिट्टी में जो फंगस है फंगस बिल्कुल खतम हो जाएगी और मिट्टी की ताकत बिल्कुल बढ़ियागी आपका पाउदा हरा वरा रहेगा दोस तो मिलते हैं आप से नियू वीडियो नियू टापे की साथ धन्यबाद